Hello friends, welcome back to Open Study. मैं ANIL JADON एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं ओपन स्टडी परिवार में। दोस्तों, spoken english की क्लासेस आप लोगों के लिए स्टार्ट कर दी गई हैं, क्योंकि ये क्लासेस और ये बैच बहुत दिनों से जो है डिमांड में था और मोस्ट अवेटेड बैच यूं बोल सकते हैं आप इसको। तो spoken english की ओपन स्टडी पर ये पहली क्लास है, क्लास नंबर 1 है, इंट्रोडक्शन क्लास है। लेकिन न सिर्फ इसमें इंट्रोडक्शन ही होगा, एक हम कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स पर जो है चर्चा करेंगे। मतलब एक तरीके से काफी सारे कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स होंगे, लेकिन इस क्लास की सबसे जो बड़ी बात होगी, सबसे बड़ी खास बात होगी, वो होगी कि इसमें हर एक चीज मैं बिल्कुल जीरो से डिस्कस कराने वाला हूं। इवन पूरी क्लासेस, जितनी भी क्लासेस मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, बिल्कुल जीरो से, यानी कि छोटे लेवल से लेकर के अगर आपको छोटी-छोटी चीजें भी नहीं आती होंगी वो भी मैं आप लोगों को सिखाते हुए ले चलूंगा। क्योंकि देखो, कॉम्पिटिटिव english में हम लोग क्या करते हैं, कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं कि हम ये मान लेते हैं कि चलो यार ये स्टूडेंट जो है तैयारी कर रहा है, तो हम उसको डांट भी देते हैं कि यार तुमसे अगर ये नहीं आता तो तुम किस चीज़ की तैयारी कर रहे हो। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पर अगर किसी को कुछ नहीं आता तो नहीं आता, उसको सिखाना है बस, उसको कोई एग्जाम नहीं देना है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको कोई एग्जाम नहीं देना है, बस उसको बोलना सीखना है, तो उनको छोटी-छोटी चीजें आनी चाहिए, ठीक है। वो शुरुआत कहाँ से करें, इसीलिए मैं बिल्कुल, ये पहली क्लास है, ये मान लो इससे Basic कुछ नहीं होगा, इससे Basic कुछ, Basic कुछ होगा ही नहीं, मैं बहुत छोटी चीजें लेकर के चलूंगा, ठीक है। और अपनी भाषा में, ठीक है, अंग्रेज वाली भाषा में नहीं, अपनी भाषा में सिखाने का काम करेंगे, क्योंकि ठीक है इंटरेक्ट तो हम बाद में करेंगे ना, एक दो महीने के बाद जब हम सीख जाएंगे तब इंटरेक्शन पर काम चलेगा, अभी फिलहाल सीखने पर काम चलना है, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन क्लास है मेरे भाइयों, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि लैंग्वेज क्या होती है, लैंग्वेज की शुरुआत कहां से होती है, अल्फाबेट से वर्ड्स बनते हैं, वर्ड से सेंटेंसेस बनते हैं, सेंटेंस से लैंग्वेज बनती है, उसके बीच की जर्नी में कैसे काम करना है, क्या-क्या सीखना है, इस पर चर्चा करेंगे। और आज ही की क्लास में हम लोग आर्टिकल ए और एन का इस्तेमाल भी करना सीखेंगे साथ के साथ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये क्लास बहुत ज्यादा Basic होने वाली है। आप सभी दोस्तों को इस वीडियो के बारे में बताना जरूर, शेयर करना और काफी चीजों के बारे में बताना कि भाई साहब spoken english की क्लास स्टार्ट हो गई, लंबी क्लासेस चलेंगी, बढ़िया बैच है, आराम से क्लास लो, सीखो, एक तरीके से डेमो क्लास है, आराम से देखो और फिर आप लोग इंप्लीमेंट करो, ठीक है। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये बैच हमारा लॉन्च हुआ है ओपन स्टडी एप्लीकेशन पर, जिसकी एक्चुअल प्राइस है, एक्चुअल प्राइस है 599, यानी कि 600 रुपए, जिसमें लाइफ टाइम वैलिडिटी आप लोगों को मिलती है और काफी लंबे टाइम तक ये बैच चलेगा, ठीक है, और हमेशा आपके पास रहेगा। अगर 6 जुलाई तक आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं, 6 जुलाई, रात 12 बजे तक, ये आप लोगों का ऑफर में मिल जाता है 6 जुलाई, ठीक है।
6 जुलाई रात 12 बजे तक अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ, इसमें कोई प्रॉफिट नहीं है, याद रखना, जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस, ठीक है, कोई प्रॉफिट नहीं है, कोई लॉस नहीं है, बस मैं आपको सेवा दे रहा हूं, इतना काफी है, ठीक है। इसके बाद इसमें मुझे कुछ नहीं मिलने वाला, बाद में आप लोगों की प्राइस बढ़ जाएगी, तो मैं आपको पहले बता रहा हूं। ओपन स्टडी एप्लीकेशन पर यह हमारा बैच लॉन्च हुआ है। अब शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की। अगर किसी को कोई दिक्कत होती है मेरी बातों से तो कोई बात नहीं है, उनसे माफी चाहूंगा। बाकी अगर चीजें समझ में आती हैं तो चलते हैं सीधे सीधे पॉइंट्स पर। देखो भाई, एक एक चीज मैं बड़े प्यार से आप लोगों को सिखाऊंगा, बस ध्यानपूर्वक सुनते रहिएगा। ये स्पोकन क्लासेस हैं और ये कॉम्पिटिटिव english से बिल्कुल भी नाता नहीं रखती हैं, मतलब पांच परसेंट छोड़ करके 95% आपको अलग ही रखना है, इस वाली चीजों को, इन वाली चीजों को अलग रखना है, उन चीजों को अलग रखना है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे spoken english के बारे में कि सर ये जो spoken english है, यानी कि इसका मतलब क्या होता है। किसी भी लैंग्वेज के आगे अगर आप स्पोकन वर्ड लगाते हैं तो एक्चुअली स्पोक की पास्ट पार्टिसिपल होता है स्पोकन, यानी कि थर्ड थर्ड फॉर्म होती है, जिसको एडजेक्टिव की तरह ही तरह भी यूज कर लिया जाता है। तो इसका मतलब है कि वो लैंग्वेज, यानी कि वो english जो बोली जाती है, english लैंग्वेज तो काफी बड़ी होती है, बहुत बड़ी होती है, कोई भी लैंग्वेज बहुत बड़ी होती है, लेकिन सिर्फ डेली बोलचाल में जो लैंग्वेज इस्तेमाल होती है हम उस लैंग्वेज को बोल सकते हैं spoken language. Spoken Hindi, spoken English, spoken French. एक डिटेल्ड जो लैंग्वेज का जो स्टडी होता है, लैंग्वेज की स्टडी होती है वो अलग होती है। उसमें भी जैसे कंपटीशन का पार्ट अलग हो गया और फोनेटिक्स अलग हो गए और लैंग्वेज जो spoken english होती है वो अलग हो गई है ना, राइटिंग जो है लैंग्वेज होती है वो अलग हो गई, बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। लेकिन अभी हम उनमें से एक पार्ट की बात करें spoken english की, ठीक है। अब इसको आपको बिल्कुल जीरो से सीखना है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले किसी भी लैंग्वेज को अगर आपको बोलना सीखना है तो किसी भी लैंग्वेज की शुरुआत होती है अल्फाबेट से। किससे शुरुआत होती है भाई? अल्फाबेट से। अगर आप हिंदी बोलना चाहते हैं तो आपको अल्फाबेट आने चाहिए, अगर आप english बोलना चाहते हैं तो भी आपको अल्फाबेट आने चाहिए। अल्फाबेट से क्या बनता है भाई साहब? छोटे छोटे वर्ड्स बनते हैं। अब बिना वर्ड्स के भी आप english नहीं बोल सकते, ना हिंदी बोल सकते, ना कोई अदर लैंग्वेज बोल सकते। उसके साथ साथ जब वर्ड्स बनाना सीख जाते हो तो वर्ड से बनते हैं फ्रेजेस। फ्रेजेस क्या होते हैं, इन सब चीजों के बारे में चर्चा करेंगे अभी। सेंटेंसेस क्या होते हैं, फ्रेजेस क्या होते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या होता है, वर्ड्स कैसे बनते हैं, अल्फाबेट कहां से प्रोड्यूस होते हैं, कहां से इनकी हिस्ट्री निकल के आई, इस पर चर्चा करेंगे। उसके बाद फ्रेजेस के बाद आपकी जो है लैंग्वेज बनती है, यानी कि कन्वर्जेशन में जो शब्द इस्तेमाल होते हैं, जो सेंटेंसेस इस्तेमाल होते हैं, वो कब बनते हैं? फाइनली पहले अल्फाबेट, अल्फाबेट से वर्ड्स, वर्ड से फ्रेजेस या सेंटेंसेस, और सेंटेंसेस से बनती हैं आपकी स्टोरीज, पैसेज, लैंग्वेज, कन्वर्सेशन, समझ रहे हो? तो ये सब चीजें, ये इतनी बड़ी जर्नी होती है चार स्टेप में। अच्छा, अल्फाबेट किसे कहते हैं? अल्फाबेट दो टाइप के होते हैं, साउंड अल्फाबेट और लेटर अल्फाबेट। कभी भी कुछ लोग फ्लो फ्लो में आकर के अल्फाबेट्स बोल जाते हैं, उनको मैं सावधान थोड़ा सा सतर्क कर रहा हूं कि कोई भी अल्फाबेट्स मत बोल देना। लेकिन अगर किसी ने अल्फाबेट्स बोल दिया तो क्या उसने गुनाह कर दिया? मैं एक बार ये भी पूछना चाहूंगा। भाई अल्फाबेट्स अगर आप लोग बोल देते हो तो गलत नहीं होता है, लेकिन जो आप बोलना चाह रहे हैं वो नहीं होता इसका मतलब। अगर आपने कहा, मैंने पूछा कि बताओ english में कितने अल्फाबेट्स होते हैं, तो आप जवाब तो दो दे, दे दोगे कि सर 26 होते हैं, 26, बट मैं कहूंगा भाई मैंने गलत पूछा है आपसे, english में एक ही अल्फाबेट्स होते हैं। अब आप कहोगे कि सर एक ही अल्फाबेट्स का मतलब, क्योंकि अल्फाबेट्स जो मैंने पूछा है उसका मतलब होता है लैंग्वेज। क्या मतलब होता है इसका? लैंग्वेजेस होता है इसका मतलब। समझ गए मेरी बात? अल्फाबेट्स मीन्स होता है लैंग्वेजेस, यानी कि भाषाएं, और अल्फाबेट जो होते हैं वो होते हैं आपके लेटर्स। समझ गए? अब देखो यहां पर अल्फाबेट पर अलग से चर्चा करेंगे, अभी पूरा पॉइंट मैंने बनाया है अल्फाबेट का, अलग से पॉइंट, इस पूरे पॉइंट को हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे कि एक्चुअली अल्फाबेट होता क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है। लेकिन अभी फिलहाल मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप बोलना चाहते हैं english तो आपको किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी। अल्फाबेट सीखने पड़ेंगे, वर्ड्स बनाना सीखना पड़ेगा, सेंटेंसेस बनाना सीखना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो है लैंग्वेज बोलना आएगी, फिर उसकी प्रैक्टिस करनी है। यहां तक आते आते आपका 50% पार्ट कवर होगा, फिर 50% आपका बचता है spoken english के लिए प्रैक्टिस। मतलब जब सेंटेंसेस बनाना सीख जाओगे उनको बार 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 आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, वो भी यूजफुल सेंटेंसेस, ऐसे नहीं इधर उधर को उठा लिए, नहीं, काम की चीजें। तो ये तो है spoken english का पार्ट कि अगर आप स्पीक करना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, तो आपको इतना काम तो करना पड़ेगा। कभी भी अल्फाबेट्स मत बोलना, क्योंकि अल्फाबेट्स अलग चीज होती है, है ना, इसका मीनिंग अलग हो जाता है और अल्फाबेट का मीनिंग अलग होता है। इतना क्लियर हो गया होगा आपको। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि असल में ये तो spoken english है, अगर मैं यहां पर स्पोकन हिंदी लिख देता तो भी, स्पोकन फ्रेंच लिख देता तो भी, स्पोकन लैटिन लिख देता तो भी, या फिर स्पोकन की जगह कोई दूसरी लैंग्वेज का नाम लिख देता तो भी, चीजें तो सेम है। लेकिन प्रॉब्लम आती है कि सर असल में ये जो english है ये क्या है, हमें थोड़ा सा english के बारे में बताओ। जैसे मैंने ये तो बता दिया कि ये english का एक पार्ट है, लेकिन असल में अभी मैं आपको ये बताने वाला हूं कि english क्या होता है। मैं पहले तो आपसे पूछूंगा कि भाई english क्या होता है, तो आप बताओगे कि सर english क्या है, वो एक लैंग्वेज है। क्या कहते हो आप कि सर english जो है वो क्या है, वो एक लैंग्वेज है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। कुछ लोग english को सब्जेक्ट मानते हैं, लेकिन ये छोटी चीज हो गई, कोई नहीं मानता अब तो, है ना। कुछ लोग इंप्रेशन झाड़ते हैं अभी भी, जैसे कोई नया नया टीचर बना है तो वो कहेगा, हालांकि मैं भी नया ही नया हूं, ऐसे कोई बात नहीं, मुझे बस 5 साल का एक्सपीरियंस है, ज्यादा नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी वो लोग कहते हैं कि सर बताओ वोवेल कितने होते हैं, या ए और एन किससे पहले आता है, मतलब एन किससे पहले आता है, ए ई आई ओ यू से पहले नहीं आता। अरे सबको पता चल गया, आप ये कोई बहुत बड़ा सस्पेंस नहीं रहा, आप सबको पता चल गया। ऐसे ही ये भी सबको पता चल गया है कि english एक लैंग्वेज होती है, सब्जेक्ट नहीं होती। अगर अभी भी किसी को डाउट है तो मैं उसको समझा देता हूं कि english असल में एक लैंग्वेज होती है, सब्जेक्ट नहीं होता, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि सर अगर english एक लैंग्वेज होती है तो असल में लैंग्वेज कितने टाइप की होती है।
सर ये क्या बात कर दी, लैंग्वेज तो पता नहीं कितनी होती हैं। नहीं, जो चीज आप सोच रहे हो वो अलग चीज है। आप कहोगे अच्छा एक english हो गई, एक हिंदी हो गई, एक संस्कृत हो गई, ये सब नहीं, ये लैंग्वेज नहीं। ऐसे तो बहुत टाइप की लैंग्वेज हो जाएंगी, दुनिया पता नहीं कितनी लैंग्वेज है। हम दो तरह की लैंग्वेज, लैंग्वेजेस के बारे में बात करेंगे। दो तरह की लैंग्वेजेस, मतलब लैंग्वेज भी दो टाइप की होती है, इससे ज्यादा नहीं होती। इससे ज्यादा तो पता नहीं कितनी होती हैं, उनको तो मैं भी नहीं गिन पाऊंगा ना कोई और गिन पा रहा। अगर किसी ने गिन भी लिया होगा तो इतनी नॉलेज मुझे नहीं है, मैं साफ साफ बोल रहा हूं। मैं आपको बताने वाला हूं कि असल में लैंग्वेज के टाइप दो होते हैं। मतलब इस धरती पर, इस पूरे संसार में जितने भी जीव हैं जिनके अंदर जान है, वो किसी न किसी लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। आप कितनी लैंग्वेज गिन सकते हो बताओ? इवन एक चींटी भी बात करती है, आपको पता है, चींटी भी बात करती होगी, है ना, कुत्ते भी बात करते हैं, जानवर भी बात करते हैं, इंसेक्ट्स मतलब छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े तक बात करते हैं। तो इनकी भी एक भाषा होती है, लेकिन इनकी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज होती है जिसको कोई दूसरा व्यक्ति नहीं समझ सकता। अगर कोई फ्रेंच बोल रहा है तो आपकी समझ में नहीं आएगी, अगर कोई हिंदी बोल रहा है तो हर एक अंग्रेज को हमारी हिंदी समझ में नहीं आती, अगर कोई english बोल रहा है तो हर हिंदुस्तानी को english समझ में नहीं आती। रीजन, क्योंकि वो उनकी रीजनल लैंग्वेज है। लेकिन हाँ, एक लैंग्वेज ऐसी होती है जो हर कोई व्यक्ति बोल सकता है, बोल सकता है, किसी को समझ में आए ना आए, मैं भी बोल सकता हूं, आप भी बोल सकते हैं, कोई भी बोल सकता है, इवन एक चींटी भी बोल सकती है, बट वो समझ में आए ना आए इसकी कोई गारंटी नहीं है। वो लैंग्वेज होती है, उसको कहते हैं लैंग्वेज ए, यानी कि ए टाइप की लैंग्वेज और बी टाइप की लैंग्वेज। इसको हम कहते हैं फोनेटिक लैंग्वेज। क्या कहते हैं इसको? Phonetic language. सर ये क्या होती है? ये होती है, देखो फोनेटिक एक वर्ड होता है, मैं आपको बता देता हूं। फोनेटिक वर्ड अभी फिलहाल ये एडजेक्टिव की तरह यूज किया जा रहा है। ये जो फोनेटिक है, देखो भाई मैं आपको बता दूं, स्ट्रेस मत लेना, ठीक है। अब ये मत सोचना कि सर पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं, मैं आपको बहुत ही अलग चीज सिखा रहा हूं। मैंने आपको पहले ही बोला था कि मैं सबसे अलग कुछ दूंगा, ठीक है, सबसे अलग। तो थोड़ा सा बस आप सब्र रखना, आप ये मत सोचना कि सर ये चीज तो हमें आती नहीं, हमें ये पढ़ना ही नहीं है, ये सब नहीं, ये सब नहीं चलेगा, बहानेबाजी नहीं चलेगी। हम डिटेल, ये रिसर्च है भैया, इतनी सारी मेहनत लगी है इसमें सिर्फ आपके लिए, है ना, कि मैं बेहतर से बेहतर आप लोगों को दूं, ऐसा कहीं पर ना मिले ऐसा कुछ दूं, दुनिया से हटके दूं, सबकी तरह ना दूं, मैं आपको कुछ अलग दूं, इसलिए मैं मेहनत कर रहा हूं यहां पे, ठीक है। तो लैंग्वेज होती है दो टाइप की होती है, एक होती है फोनेटिक लैंग्वेज और एक होती है रीजनल लैंग्वेज। फोनेटिक लैंग्वेज वो होती है जो साउंड से, मतलब साउंड से प्रोड्यूस होती है, जो साउंड वाली जो लैंग्वेज होती है उसको फोनेटिक लैंग्वेज बोलते हैं। फोनेटिक वर्ड एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाता है। इसकी एक नाउन फॉर्म होती है फोनेटिक्स। क्या होती है? फोनेटिक्स। ये एक साइंस बन जाती है। जैसे फिजिक, फिजिक का मतलब क्या होता है और फिजिक्स का मतलब क्या होता है। फिजिक जो होता है वो एक जो है केमिस्ट्री, मतलब एक होता है केमिस्ट वाला जो होता है, दवाई, दवाई जिसको बोलते हैं, मेडिसिन, वो होता है। एक फिजिक्स शरीर वाला होता है, क्यू यू ई वाला, और एक फिजिक्स में यहां लिख करके बता देता हूं, जैसे एक फिजिक वर्ड होता है, अगर किसी ने पूछा भाई बताओ फिजिक क्या होता है, तो आप कहोगे कि दवाइयां।
क्या होता है भैया? दवाइयां, ये मेडिसिन होती हैं, ठीक है। और अगर किसी ने बोल दिया फिजिक्स क्या होता है, तो आप कहोगे कि सर ये विज्ञान होता है, ये साइंस होती है। कौन सी? भौतिक विज्ञान, ये साइंस होती है, आप लोगों को पता है ना भौतिकी, ठीक है। ये भौतिक विज्ञान मतलब एक साइंस हो गई। ऐसे ही फिजिक्स हो गई, स्टैटिक्स हो गई, डायनामिक्स हो गई, पॉलिटिक्स हो गई, ऐसे ही फोनेटिक्स हो गई, ऐसे ही ये भी एक साइंस बन जाती है, समझ गए, ये एक साइंस बन जाती है। तो आप इसको कहोगे कि ये फोनेटिक्स क्या होती है, ये साइंस होती है, इसको नाउन की तरह यूज किया जाता है। जैसे फिजिक्स जो है वो नाइन नाउन, ये भी नाउन है, लेकिन वो फिजिक जो आप लोग सोच रहे हैं वो अलग फिजिक होता है, ठीक है। वो यहां पर लिख देता हूं, फिजिक अलग होता है, वो वाला फिजिक ये होता है, जो बॉडी वाला फिजिक होता है ना वो ये होता है, ठीक है। P H Y S I Q U E, ये फिजिक होता है, ये शरीर होता है। इसके आगे लिख लेना शरीर। अभी थोड़ा सा स्ट्रेस मत लेना, मैं आपको बिल्कुल फ्री कर देता हूं, बस ये पहली क्लास है, आपको कुछ बेसिक चीजें देना मेरा फर्ज बनता है। ये बार बार मैंने आपको सिखाऊंगा भाई, मैं आपको बोलता रहा हूं, ये एक बार मैंने रिकॉर्ड कर दिया वीडियो, ये बार बार नहीं सिखाऊंगा, इसीलिए मैं पूरी जान झोंक करके इसमें चीजें एक्सप्लेन करूंगा, पूरे जी जान से, हर एक चीज जो मुझे आती है वो सब एक्सप्लेन करूंगा। किसी को ये ना लगे कि ANIL JADON सर को कुछ नहीं आता, सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा जो मुझे आता है, ठीक है। क्योंकि मैं बार बार क्लास नहीं ले सकता इतने जोश के साथ, है ना। एक बार में सारी चीजें अगर आपको समझना होगा तो आप पूरी चीजें ध्यानपूर्वक सुनोगे। फोनेटिक्स एक साइंस होती है, फोनेटिक एडजेक्टिव होता है, इसके आगे एक नाउन लगा सकते हैं, आप कह सकते हैं ध्वनिक, इसका मीनिंग होता है ध्वनिक, यानी कि एक ऐसी लैंग्वेज जिसको साउंड से, मतलब साउंड के द्वारा बातचीत की जाती है। जैसे आपस में दो कुत्ते लड़ रहे हैं, ठीक है, तो वो उसकी भाषा समझ रहा है, वो उसकी समझ रहा है, लेकिन हम नहीं समझ रहे, तो उसको कहेंगे ये फोनेटिक लैंग्वेज है, वो उसकी अपनी लैंग्वेज है, वो उसके लिए लैंग्वेज है, वो उसकी रीजनल लैंग्वेज है, लेकिन हमें समझ में तो नहीं आ रही ना, वो फोनेटिक लैंग्वेज है हमारे लिए। तो ऐसे ही आप भी कुछ भी बोल सकते हैं, मैंने कहा ओ ओ ओ ऐसे करके मैं कुछ भी बोल रहा हूं, तो ये भी तो एक आवाज है ना भाई, ये भी तो एक बातचीत है। आपने देखा होगा जो स्पेशल फोर्सेस होते हैं उनको फोनेटिक सिखाई जाती है, फोनेटिक लैंग्वेज सिखाई जाती है। वहां पर आप बोल के बात नहीं कर सकते कि मेरी वो ए के फोर्टी सेवन कहाँ रखी है, ठीक है, वो उनको साउंड के द्वारा उन्हें ट्रेंड किया जाता है कि कौन से साउंड से आप क्या समझोगे, ठीक है। तो वो लैंग्वेज अलग होती है जिसको आप every creature of the world can speak phonetic language, मतलब पूरे संसार में जितने भी क्रिएचर हैं, जो भी क्रिएचर है धरती पर, जो भी जीव जंतु हैं, वो फोनेटिक लैंग्वेज इस्तेमाल कर सकते हैं। बट पर्टिकुलर लैंग्वेज, लेकिन एक पर्टिकुलर लैंग्वेज, अगर डॉग बात कर रहा है, कुत्ते आपस में भौंक रहे हैं, तो आपको समझ में नहीं आएगा, उनको समझ में आएगा। अगर हाथी चिंघाड़ रहा है तो दूसरा साथी उसका आ जाएगा, लेकिन आपको पता भी नहीं चलेगा, समझ रहे हो ना। तो इनको बोलते हैं फोनेटिक। अच्छा, रीजनल लैंग्वेज क्या होती है? देखो इसमें एनिमल्स भी होते हैं, ठीक है, एनिमल्स आपस में बात करते हैं, एलियंस आपस में बात करते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा। लोग भी आपस में बात करते हैं, लोगों की बातें तो जानवरों को नहीं समझ में आती है ना। ऐसे इंसेक्ट्स तक छोटी छोटे और भी बहुत सारी चीजें, जो भी साउंड के थ्रू बातें करता है उस लैंग्वेज को क्या कहते हैं? फोनेटिक।
अच्छा, दूसरी जो लैंग्वेज होती है वो होती है रीजनल लैंग्वेज। जैसे हमें हिंदी आती है, किसी को संस्कृत आती है, किसी को तेलुगु आती है, किसी को फ्रेंच आती है, किसी को सारी आती हैं, तो उसको कई सारी रीजनल लैंग्वेजेस आती हैं। तो आप इसको कहोगे कि ये कौन सी लैंग्वेज है भाई, रीजनल लैंग्वेज है, ठीक है। जैसे हिंदी आती है, english आती है, फ्रेंच आती है। ये तो हुई बात लैंग्वेज की, इतना तो आपको समझना पड़ेगा भाई, बहुत डीप चीजें हैं, एकदम Basic से हैं। ऐसी क्लासेस आपको बार-बार नहीं मिलती हैं ना, मैं प्रोवाइड करा सकता, क्योंकि मैं चाहता हूं एक बार में मैं आपको बहुत सारी चीजें दे दूं। ये क्लास बिल्कुल आप लोगों की एड फ्री रहेगी, आराम से कभी भी आओ, यूट्यूब पर ऐसी ही बनी रहेगी, एप्लीकेशन पर ऐसी ही बनी रहेगी, आराम से देखो, पढ़ो बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो english एक लैंग्वेज होती है और लैंग्वेज दो टाइप की होती हैं, और english उन्हीं दो टाइप में से बी वाले पार्ट का एक, बी वाले टाइप का एक पार्ट होती है, मतलब रीजनल लैंग्वेज में से english भी एक लैंग्वेज होती है। अब हम बात करेंगे english की और फोनेटिक, मतलब इन दोनों लैंग्वेजेस की बात करेंगे। देखो ये तो हमारी परमानेंट है, english तो हमारी परमानेंट है जो हमें महीनों तक पढ़नी है लगातार, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, जब तक हम सीख नहीं जाते। लेकिन जो फोनेटिक है इसका हमारी जो english है उसमें बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है, मतलब थोड़ा सा यूज़ है नाम मात्र के लिए, एक परसेंट या दो परसेंट। तो हम सबसे पहले इसको खत्म करें या पहले इसको खत्म करें? सबसे पहले फोनेटिक को खत्म कर लेते हैं, इसका जितना भी झमेला है इसको समझ लेते हैं, फिर इसको त्याग देंगे, फिर हम लोग सिर्फ english english पढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लैंग्वेजेस के अंदर जो हमारी फोनेटिक लैंग्वेज है उसके बारे में, ठीक है। यहां पर जो लैंग्वेज का नाम लिखा हुआ है ये है आपकी फोनेटिक लैंग्वेज, फोनेटिक लैंग्वेज, ठीक है। इसके बारे में बात करते हैं। अच्छा सर, इसके बारे में क्या बात करनी है? मैंने कहा कि किसी भी लैंग्वेज, english छोड़ो, english को छोड़ो, दुनिया की कोई भी लैंग्वेज ले लो, मैं हर एक लैंग्वेज की बात कर रहा हूं। किसी भी लैंग्वेज को अगर आप सीखना चाहते हैं, चाहे बोलना सीखना चाहते हैं या लिखना सीखना चाहते हैं या उसको समझना चाहते हैं, तो आपको दो चीजों की जरूरत पड़ती है। पहले तो एक ही चीज की जरूरत पड़ेगी, वो है सबसे पहले अल्फाबेट। आप किसी भी तरह की english ले लो, आपको अल्फाबेट की जरूरत तो पड़ेगी। किसी भी तरह की लैंग्वेज ले लो, चाहे english हो या हिंदी हो या संस्कृत हो या कुछ भी हो, अल्फाबेट की जरूरत पड़ेगी। अब अल्फाबेट भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है लेटर अल्फाबेट और दूसरा होता है साउंड अल्फाबेट। साउंड अल्फाबेट क्या होता है? साउंड अल्फाबेट को हमने नाम दे दिया है, मैं आगे चल के भी बताऊंगा। एक साइंस होती है, कौन सी साइंस होती है भैया? एक साइंस होती है फोनेटिक्स, जो मैं अभी अभी आपको बता के आया हूं। इसको हम लोग बोलते हैं द स्टडी ऑफ साउंड्स। जो साइंटिस्ट साउंड के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है, उस स्टडी को हम लोग कहते हैं फोनेटिक्स। यानी कि यहां पर जितने भी जो लेटर्स लिखे ना, ये लेटर्स होते हैं आपके साउंड लेटर्स, यानी कि साउंड अल्फाबेट। और ये जो लेटर्स है, ये जो अल्फाबेट है, ये किसके हैं? ये फोनेटिक्स के हैं। सर फोनेटिक्स क्या होती है? कि स्टडी होती है साउंड्स की, मतलब ये साउंड्स होते हैं, इतने टाइप के साउंड्स होते हैं। अब इतने सारे साउंड्स को हमने लेटर्स में डिवाइड कर दिया। सबसे पहले साउंड ही था, हर क्रिएचर के पास साउंड ही होता है।
जैसे सबसे पहले हम लोगों के पास भी कोई लेटर्स, कोई भाषा कुछ नहीं थी, ये आप भी जानते हैं, सबको पता है। आज भी जैसे जानवर हैं वो भौंकते हैं, है ना, चिंघाड़ते हैं, चीखते हैं, लेकिन वो हमारी तरह बोल नहीं सकते क्योंकि उन्होंने वर्ड्स बनाए नहीं है कभी। हम लोगों के अंदर क्रिएटिविटी थी, बहुत सारी चीजें डेवलप करी हैं इंसानों ने, तो अपने जो भाषाएं, जो आवाज थी, जो साउंड थी, उसको क्या कर लिया उन्होंने, स्ट्रक्चरल जो है बना लिया, मतलब चीजों को क्या कर लिया, लेटर्स में डिवाइड करके एक लैंग्वेज बना ली। वो लंबी कहानी है, वो हम नहीं सीखेंगे, ठीक है, हमारा काम इतना डीप जाना नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो हमारे लेटर्स, जो, अ, लेटर्स जो हमारे डेवलप हुए हैं, जो बने हैं, जो क्रिएट हुए हैं, वो भी साउंड से ही हुए हैं, ठीक है। तो साउंड के अपने खुद के लेटर्स भी होते हैं, इनमें से हमने कुछ लेटर्स फिल्टर करके क्या कर लिया, अलग-अलग लैंग्वेजेस में ऐड कर लिया। जैसे अभी हम लोग english की बात करेंगे तो english के लेटर अल्फाबेट की बात करेंगे तो english के अंदर भी लेटर अल्फाबेट यूज होते हैं, किसी अदर लैंग्वेज में भी होते हैं, ठीक है। लेकिन क्या सर किसी भी लैंग्वेज के अंदर लेटर अल्फाबेट के साथ में साउंड अल्फाबेट का भी यूज होता है? बिल्कुल होता है भाई। इवन ऐसी कोई लैंग्वेज नहीं है जिसके अंदर साउंड अल्फाबेट का यूज ना हो, क्योंकि जो भी अल्फाबेट आपके निकल के आए हैं ना, वो साउंड से ही निकल के आए हैं। अगर कोई हिंदी बोलना सीखा है ना तो उसको भी पहले साउंड ही आता होगा, तब जाके उसको हिंदी आई है, डायरेक्ट उसको हिंदी पहले से ही नहीं थी पता थी, ठीक है। तो साउंड अल्फाबेट तो हर लैंग्वेज में इस्तेमाल होता है, इसीलिए इस साउंड अल्फाबेट का साइंटिफिक नाम है, क्योंकि ये पूरी हर एक लैंग्वेज के लिए इस्तेमाल होते हैं। ये साउंड अल्फाबेट हर लैंग्वेज के लिए इस्तेमाल होते हैं, इसीलिए इसको इंटरनेशनली यूज किया जाता है। इसका नाम होता है, इसका नाम होता है, साउंड अल्फाबेट का नाम होता है क्या, आईपीए, ये शॉर्ट फॉर्म होती है, इसको कहते हैं इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट। इस तरह के अल्फाबेट को क्या कहते हैं, इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट। यानी कि जो साउंड अल्फाबेट होते हैं, कितने होते हैं सर, नंबर ऑफ अल्फाबेट कितने होते हैं, टोटल 44 अल्फाबेट होते हैं। कितने होते हैं, टोटल 44 अल्फाबेट होते हैं साउंड अल्फाबेट के अंदर। इसका जो नाम होता है इसको कहते हैं इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट। और ये कौन सी साइंस में पाए जाते हैं, इनकी जो स्टडी है वो कौन सी स्टडी होती है, इनकी स्टडी होती है फोनेटिक्स, जिसको कहते हैं द स्टडी ऑफ साउंड्स। इतना समझ में आ गया? मतलब थोड़ा सा हम लोग फोनेटिक्स के बारे में बात कर लेते हैं। फोनेटिक्स असल में होता क्या है, स्टडी ऑफ साउंड्स। इसके अंदर कुछ साउंड अल्फाबेट होते हैं, कितने होते हैं, 44 होते हैं। इनका नाम क्या होता है, इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट। क्यों होता है, क्योंकि ये हर एक लैंग्वेज में इस्तेमाल होते हैं। जरा ध्यान से सुनना, एक एक चीज मैं बारीकी से समझा रहा हूं आपको। अच्छा, अब यहां पर आ जाते हैं कि सर ये क्या है, ये आपका ये जो फोनेटिक्स निकल के आते हैं, जैसे आप अगर कोई भी आवाज निकालते हो तो कहां से आवाज निकलती है, कोई भी क्रिएचर होता है जो बोलता है वो उसके मुंह से यहां से जैसे आवाज निकलती है, गर्दन से होकर के यहां एक कोड होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कोड बोलते हैं, इसको क्या कहते हैं, वोकल कॉर्ड बोलते हैं। आप जानते होंगे। देखो अगर मैं भी यहां पर चीख रहा हूं ना तो हम लोगों के साथ ऐसा अक्सर होता है, टीचर्स के साथ उनके यहां पर दिक्कत होने लगती है पढ़ाते पढ़ाते। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, सात से आठ घंटे जब क्लास लेते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, स्वेलिंग आ जाती है, दिक्कत होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो हम लोग अच्छे से ज़्यादा बोल नहीं पाते हैं, आवाज़ भी हमारी जल्दी खत्म हो जाती है क्योंकि टीचर से भाई बोलना पड़ता है रेगुलरली। सिंगर वगैरह अपना बड़ा ध्यान रखते हैं, तो ज़्यादातर आवाज़ यहाँ से निकलती है, अगर इस पर ज़्यादा जोर देते हैं तो ये ख़राब भी हो जाता है, मतलब दिक्कत भी होती है। चलो अभी इसकी बारे बा, बातें बाद में करेंगे, फिलहाल अभी ये समझ लेते हैं कि ये जो आवाज़ निकलती है यहाँ से निकलती है, मतलब वोकल कॉर्ड से निकलती है। यहाँ पर लिखा हुआ है वोकल कॉर्ड, ठीक है, इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर, बस इसी का हमें जो है काम है, बाकी चीज़ों के ऊपर साइंस वाले सर चर्चा करेंगे। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि सर जो वोकल कॉर्ड होता है, जो यहाँ से आवाज़ निकलती है, दो तरह की आवाज़ होती है। एक तो जैसे हम लोग english में पढ़ते हैं, हिंदी में पढ़ते हैं, ऐसे ही आपको साउंड अल्फ़ाबेट में भी पढ़ना पड़ेगा, यानी कि फोनेटिक्स में भी पढ़ना होता है कि दो तरह के अल्फ़ाबेट होते हैं। एक कौन सा होता है, वॉवेल अल्फ़ाबेट होते हैं, मतलब वॉवेल साउंड्स होते हैं। दो तरह के साउंड्स होते हैं, मतलब इसमें भी दो तरह के अल्फ़ाबेट होते हैं, एक तो वॉवेल साउंड्स होते हैं और दूसरा कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं। लेकिन अभी तक हम लोगों ने english में क्या पढ़ा था कि पांच वॉवेल होते हैं, ट्वेंटी वन क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं। वो तो english की बात है, उन तक अभी हम पहुंचे भी नहीं है। अभी हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ फोनेटिक्स की। फोनेटिक्स की एक थोड़ी सी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए, कोई नहीं आपको सिखाएगा यार, कोई नहीं आपको सिखाएगा, इतनी इजी नहीं होती है चीज़ें, बहुत दिमाग लगाना पड़ता है ना, समझ रहे हो। तो इतनी आसानी से ये चीज़ें नहीं मिलती हैं, अगर मिल रही हैं तो इसको समझो, वैल्यू करो इसकी, ठीक है। यहां पर जो वॉवेल साउंड्स होते हैं वो टोटल कितने होते हैं, ट्वेंटी। ये मैं आपको english नहीं सिखा रहा, english के अल्फाबेट नहीं सिखा रहा, थोड़ा ध्यान देना, ये फोनेटिक्स सिखा रहा हूं, यानी कि जो साउंड अल्फाबेट होते हैं उसमें बीस वॉवेल होते हैं और चौबीस कॉन्सोनेंट्स होते हैं, टोटल चौवालीस होते हैं। अच्छा सर, इनमें डिफरेंस क्या होता है, मतलब पता कैसे चलता है कि ये वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है? जैसे वहां पर तो हमने फिल्टर कर लिया है A E I O U English में, यहां पर कैसे पता चलता है? तो वे मतलब वे साउंड्स, वे साउंड्स जो वोकल कॉर्ड की मदद से जो है बाहर आते हैं यहां से, यानी कि वे sounds, sounds spoken with the help of vocal cord, sounds spoken with the help of vocal cord, जो वोकल कॉर्ड के हेल्प के द्वारा जो है बोली जाती है, यहां से जो आवाज निकलती है वो बीस तरह की आवाज निकल सकती है, मतलब उन साउंड्स को जो कहते हैं वोवेल साउंड्स कहते हैं। क्या कहते हैं उनको? वोवेल साउंड्स, मतलब बीस तरह के साउंड्स निकलते हैं, वोवेल साउंड्स, ठीक है। और बाकी के सर जो वोकल कॉर्ड से नहीं निकलती हैं, वैसे देखो आवाज तो वोकल कॉर्ड से ही निकलेगी, आवाज तो अंदर से ही निकलेगी, लेकिन जो पूरी तरह से वोकल कॉर्ड की वजह से ही जो है साउंड क्रिएट होता है, जनरेट होता है, उसको वॉवेल साउंड कहते हैं। और बाकी की चीजें होती हैं, जैसे बहुत सारे ऐसे साउंड्स भी होते हैं, sounds spoken with the help of other than vocal cord, like tongue हो गया, टीथ हो गया, लिप्स हो गया, मतलब लिप्स से भी हमारे साउंड निकलते हैं। मैंने कहा uh, पापा, तो पापा में बहुत ज्यादा इस पर लोड नहीं गया, हालांकि आवाज तो यही चाहिए, लेकिन पापा अगर बोलोगे तो लिप्स की मदद से जो है साउंड निकल रहे हैं। किसी ने कहा काका, तो काका में भी लिप्स की जरूरत नहीं पड़ी, सीधे आपने ऐसे क क करके भी बोल दिया, टंग की मदद से आपने काका बोल दिया, ठीक है।
और मतलब कई तरह से आवाज निकल सकती है। तो वो जो कॉन्सोनेंट, जो वो जो साउंड्स होते हैं उनको क्या कहते हैं, कॉन्सोनेंट साउंड्स कहते हैं। क्या कहते हैं उनको, कॉन्सोनेंट साउंड्स कहते हैं। अच्छा, इनको हम लोग कहते हैं कि sounds spoken with the help of other than vocal cord like tongue, teeth, lips. ये हो गए आपके कॉन्सोनेंट। तो उम्मीद है आपको फोनेटिक्स जो है अच्छे से समझ में आ गए होंगे। मैं एक बार रिपीट कर देता हूं कि जो फोनेटिक्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो साउंड्स होते हैं। साउंड्स कहां से निकलते हैं, वोकल कॉर्ड से निकलते हैं, और उनको हम फिल्टर कर देते हैं कुछ वॉवल्स और कुछ कॉन्सोनेंट में, ठीक है। और इस साउंड अल्फाबेट को हम लोग कहते हैं इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट, यानी कि आईपीए। कौन सी साइंस में होते हैं ये, फोनेटिक साइंस में होते हैं। इसकी अलग क्लासेस चलती हैं, इसकी अलग क्लासेस चलती हैं। आपको अगर बहुत ज़्यादा डिटेल में अगर कंप्लीट english सीखनी है ना, जैसे दो तीन साल का कोर्स होता है spoken english का, अगर वो सीखना है तो आपको फोनेटिक्स पहले पढ़ाई जाती है, पूरी अच्छी से डिटेल में फोनेटिक्स पढ़ाई जाती है, सारे लेटर्स वगैरह सब कुछ, लेकिन यहाँ पर आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, और उसमें से 20 वॉवल होते हैं, बाकी के 24 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। डिफरेंस मैंने आपके सामने रख दिया। ये छोटी सी जो है एक्सप्लेनेशन था, एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं अपनी english लैंग्वेज के एक्सप्लेनेशन पे, ठीक है। उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे चलेंगे, अब हम बात करते हैं कि लैंग्वेज में फोनेटिक्स वाला पार्ट आपने कवर कर लिया। अब हम बात करते हैं english लैंग्वेज की, कि असल में english लैंग्वेज की शुरुआत कहां से हुई है, कहां से होती है और कहां से आपको शुरुआत करनी है। सबसे पहले मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि बिल्कुल Basic से सिखाऊंगा, तो मैं पहले ही आपको बता देता हूं कि अल्फाबेट से क्या बनते हैं, लेटर्स, यानी कि अल्फाबेट होते हैं। पहले तो मैं आपको बताया था कि अल्फाबेट दो तरह के होते हैं, एक तो आपके लेटर अल्फाबेट होते हैं, दूसरा फोनेटिक अल्फाबेट होते हैं, साउंड साउंड अल्फाबेट, वो हम लोग पढ़ चुके हैं। तो अभी हम लोग english के अल्फाबेट की बात करेंगे। english के अंदर जो भी अल्फाबेट होते हैं वो लेटर अल्फाबेट होते हैं, जो कि इधर लिखे हुए हैं ऑलरेडी, ठीक है। जैसे A B C D E F G H I, ये सारे के सारे क्या हैं आपके, इनको कहते हैं लेटर अल्फाबेट, ठीक है। अच्छा, इसमें से भी फिल्टर कर लेते हैं, जैसे आपके पांच वॉवेल होते हैं, जैसे ए हो गया, ई हो गया, आई हो गया, ओ हो गया, ठीक है भाई, और यू हो गया, ये रहा। ये पांच आपके क्या हो जाते हैं, वॉवेल हो जाते हैं, यानी कि इनको वॉवेल लेटर कहते हैं। वॉवेल पांच होते हैं, कॉन्सोनेंट कितने होते हैं, 21। क्लियर है? ये आपके कैपिटल लेटर में भी लिखे हुए हैं, स्मॉल लेटर में भी लिखे हुए हैं। इतना सबको आता है। देखो कितना बे मतलब थोड़ा सा Basic सिखा रहा हूं आप लोगों को। अगर किसी को बहुत सारी चीजें आती हैं तो थोड़ा सा यह है कि 1.5x या 2x की स्पीड पर भी देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिसको नहीं आता है ना वो बड़ा खुश हो जाएगा, जिसको चीज़ें बहुत कम आती हैं, क्योंकि मैंने पहले भी बोल दिया था कि यार spoken english में मैं बहुत ज़्यादा डीप में पढ़ाऊंगा, मतलब छोटी छोटी चीज़ें भी सिखाऊंगा, क्योंकि हर तरह का स्टूडेंट जुड़ा होता है। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं इसमें आर्टिकल ए और एन की, यानी कि छोटा सा Basic पार्ट होता है, ठीक है। कभी भी हम अपनी कॉम्पिटिटिव english को इसमें ऐड नहीं करेंगे क्योंकि वो इससे बिल्कुल डिफरेंट होती है, ठीक है।
आर्टिकल ए और एन के कुछ बेसिक यूजेस मैं आप लोगों को सिखा रहा हूं, ठीक है। यहां पर ऊपर लिख लेना basics of article, basics of article. ये मैं आप लोगों की यहां पर हेडिंग क्यों डलवा रहा हूं ये आपको भी पता है, क्योंकि मैंने अभी अभी बताया था कि फोनेटिक्स का यूज आप लोगों ने पूछा कि सर आ, क्या ये फोनेटिक्स का इस्तेमाल किसी लैंग्वेज में होता है क्या, तो देखो english में होना ही होना है। क्यों होना है, यहां पर आपके साउंड अल्फाबेट भी काम करेंगे। मैंने बताया था कि एक से लेकर पांच परसेंट तक जो है साउंड अल्फाबेट काम करते हैं english लैंग्वेज में, बाकी 95% आपके लेटर, वर्ड्स, सेंटेंसेस, फ्रेजेस यही काम करते हैं, लेकिन इसमें साउंड भी काम करता है। बिना साउंड के तो कोई भी लैंग्वेज अपनी है ही नहीं है, ठीक है, साउंड से ही सारी लैंग्वेजेस बनी है। अब यहां पर मैंने लिखा हुआ यूज ऑफ आर्टिकल ए और एन, ठीक है। अगर किसी भी सेंटेंस के अंदर या किसी भी फ्रेज के अंदर कोई भी पर्टिकुलर एक वर्ड लिखा हुआ है और आपको उस वर्ड के पहले आर्टिकल लगाना है, आर्टिकल लगाना है ए और एन, द नहीं पढ़ेंगे अभी, सिर्फ ए और एन पढ़ेंगे। हर एक चीज का अलग से कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा जिससे आपको कभी सीखने में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो ए और एन में से कब लगाते हैं ए और कब लगाते हैं एन, यहां पर आपका जो साउंड लेटर है, साउंड, साउंड लेटर्स हैं, यानी कि जो साउंड अल्फाबेट है वो काम आने वाले हैं। कैसे, यहां पर सबसे पहले डेफिनेशन पढ़ेंगे। यहां पर लिखा हुआ है मेरे भाई कि एन जो है उसको यूज किया जाता है ओनली बिफोर वॉवेल साउंड्स, ठीक है। ए ई आई ओ यू से पहले एन का यूज नहीं करना है, ये आपको पता है, I know very well, ठीक है। अभी यहां पर लिखा हुआ है कि भाई सिर्फ वॉवेल साउंड से पहले आपको आर्टिकल एन यूज करना है। अब यहां पर सिर्फ ए ई आई ओ यू ये सफिशिएंट नहीं है, इनसे काम नहीं चलेगा, इसके अलावा आप लोगों को साउंड्स लिखने पड़ेंगे। अब सर कौन से साउंड्स होते हैं, टोटल वॉवेल साउंड्स होते हैं ट्वेंटी, है ना। अब देखो मैं आपकी पोल खोलता हूं, आपकी नहीं कुछ लोगों की पोल खोलता हूं, ट्वेंटी वॉवेल साउंड्स होते हैं। अब हम लोगों को पढ़ा तो दिया जाता है कि ए ई आई ओ यू से पहले एन नहीं लगाते हैं, वॉवेल साउंड से पहले एन लगाते हैं, लेकिन उनको खुद नहीं पता होता कि वॉवेल साउंड्स कितने होते हैं, ठीक है। तो वॉवेल साउंड्स कितने होते हैं, पांच नहीं होते, है ना। हिंदी वाले english वालों को भी मैच करके भी कम पड़ जाएंगे। टोटल वोवेल साउंड्स होते हैं ट्वेंटी, ठीक है। अब आपको आप कहोगे कि सर ट्वेंटी तो हमें आते नहीं है, हम क्या करें, तो आपको कम से कम अठारह आने चाहिए, कम से कम आपको अठारह वॉवेल साउंड आने चाहिए भैया, कम से कम। सर ये कैसे, अठारह कौन से होते हैं, अठारह होते हैं आपके, थर्टीन तो हो जाते हैं, थर्टीन तो हो जाते हैं हिंदी वाले वॉवेल, ठीक है, और फाइव हो जाते हैं आपके english वाले। ये सारे के सारे वॉवेल आप लोगों को आने चाहिए और इनके साउंड्स आप लोगों को आने चाहिए, ठीक है। जैसे यहां पर अगर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ए, ओ, ओ, अंग, ये सारे के सारे आप लोगों को आने चाहिए। वैसे थर्टीन नहीं होते हैं, जो एक्चुअल वॉवेल होते हैं हिंदी के अंदर वो भी दस ही होते हैं, लेकिन उसमें भी आप लोगों को जो है पूरे ही याद रखने हैं, ठीक है। इसीलिए तो हमारा इनसे ही काम चल जाता है। वैसे तो जनरली पांचों से ही काम चल जाता है कि चलो ये पांच साउंड होने चाहिए, उनसे पहले काम जो है एन लगाते हैं, इतना भी काम चल जाता है, इससे ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन फिर भी मैं आपको कंप्लीटली बता दूं तो ये वाला जो है पूरा कंप्लीट मेथड है कि 20 वावेल साउंड होने चाहिए, उनसे पहले एन लगाते हैं, ठीक है। लेकिन इतना डीप जाने की जरूरत नहीं है आपको, मात्र पांच या कम से कम आप ये भी याद रख लोगे ना हिंदी वाले तो इनसे भी काम चल जाएगा, ठीक है। केवल हिंदी के वॉवेल से पहले आप एन लगाओगे। अब देखो सर पता कैसे चलेगा, जरा चेक करके देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि अगर आपको मैन से पहले ए और एन में से कोई लगाना हो तो क्या लगाओगे, तो पहले आप इसको हिंदी में लिख के देखो। हिंदी में आप इसको लिख के देखो, यहां पर मैन में म जो है वो क्या है, वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है भाई, ये वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है। हिंदी के वॉवेल अगर आप लोगों को नहीं आते हैं तो पिटोगे, ठीक है। ये भी आपको आने चाहिए, जैसे अ आ, ठीक है, इनसे मैच करना है, ई ई ओ उ ए ए ओ और ओ, ठीक है। और वो नहीं लिखेंगे, अंग नहीं लिखेंगे क्योंकि वो कोई साउंड नहीं होता है, ठीक है, वो नहीं लिखेंगे। ये आपके कितने हो गए टोटल, बारह हो गए, और यहां पर पांच लिख लो, ठीक है, यहां पर पांच लिख लो, इन सबको हटा दो, ठीक है, इन सबको हटा देते हैं, यहां पर मात्र पांच लिख लो। कौन कौन से, A E I O, A E I O U, ये english के साउंड हो गए, ठीक है, ये वॉवेल साउंड हो गया। अगर इनमें से कोई भी साउंड आप लोगों का आता है, कोई भी साउंड, तो आप वहां पर क्या लगाओगे, आर्टिकल एन लगाओगे, ठीक है मेरे भाई, आर्टिकल एन लगाओगे। लेकिन यहां पर ये जो म लिखा हुआ है, मैं लिखा हुआ है, ना तो इनमें से है ना इनमें से है, तो ए लगा दिया। यहां पर हार्ट लिखा हुआ है तो एच, हार्ट ऐसे करके पढ़ते हैं इसको, क्या पढ़ते हैं, हार्ट, ठीक है। तो यहां पर भी आपको क्या नहीं लगाना है भाई, ए लगाना है, एन नहीं लगाना। लैंप में लैंप, लैंप जरा चेक करोगे तो लैंप में ल, ल आ रहा है, ना इसमें है ना इसमें, ये कॉन्सोनेंट है, हिंदी के कॉन्सोनेंट है, हिंदी से मैच करोगे मजा आएगा। टीचर में ट आ रहा है, टीचर में ट आ रहा है, देखो टीचर में ट आ रहा है तो इसमें न मतलब एन नहीं लगाएंगे। कैट में, कैट में क्या आ रहा है जरा चेक करो, कैट में क्या आ रहा है भैया, क आ रहा है, मतलब वो इसमें से नहीं है, ठीक है। बुक में क्या आ रहा है भैया जरा चेक करो, बुक में क्या आ रहा है जरा चेक करो, बुक देखो ए आ रहा है, यहां पर ए आ रहा है, क्यों आ रहा है, क्योंकि ब लगा हुआ है, ब इसमें है ही नहीं है तो ए आना ही है। इधर आ जाते हैं भाई साहब, एप्पल से पहले हमेशा एन लगाते आए हो, रीजन क्या है, एम्पल, एम्पल लिखा, ये क्या है, एप्पल, सॉरी एप्पल, एप्पल से पहले हमेशा एन लगाया है, क्यों, क्योंकि हम लोगों ने हमेशा एप्पल ऐसे लिखा है, एप्पल में ए आ गया।
अब एप्पल में भाई साहब ए आ गया तो एन बनता है। एग कैसे पढ़ते हैं भैया? हिंदी के वॉवेल बड़े ही मजा दे जाते हैं ए और एन यूज करने में। हिंदी के वॉवेल से ही हमेशा चेक करना, आपका कभी क्वेश्चन नहीं गलत नहीं होगा और हमेशा आप अच्छे से बोल भी पाओगे, ठीक है। ये डीप चीजें हैं। ऐसी आइलैंड पढ़ते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं? आइलैंड। अभी कुछ कंफ्यूजेबल वर्ड्स भी कराऊंगा जिनके जो है साउंड की वजह से ही उनमें एन लग सकता है, अदरवाइज लग ही नहीं सकता। जैसे आइलैंड पढ़ते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं? आइलैंड, ठीक है। तो यहां पर एन आइलैंड होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि इसमें भी आई आ रहा है, जरा चेक करो, ठीक है। सॉरी, इसको आइलैंड पढ़ते हैं, आइलैंड हो गया। ऐसे ही आर्टिकल हो गया, क्या हो गया भैया? आर्टिकल हो गया। तो आर्टिकल कैसे लिखोगे? ऐसे सबसे पहले लिख लोगे ना तो कभी गलत होगा ही नहीं। अगर लिख करके चेक करते हो तो गलत होगा ही नहीं। तो आर्टिकल में एन आएगा, सारे सही हैं। यहां पर एन लगाने का रीजन आपको पता चल गया। अम्ब्रेला में क्या आ रहा है देखो जरा चेक करो, अम्ब, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, समझ गए। अम्ब्रेला में क्या होता है भैया? अम्ब आ गया मतलब अ आ गया तो एन आ गया। इसको क्या पढ़ते हैं? आर पढ़ते हैं। इसको क्या पढ़ते हैं? आर। इसको आर पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे आर पढ़ते हैं, वैसे आवर भी पढ़ते हैं, आवर भी ऐसे कर आवर, लेकिन आर पढ़ो, आर होता है, आ आ गया, आ से एन लगा दिया। ये बहुत ज्यादा डीप है, बहुत ज्यादा Basic है, इससे Basic कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। बिल्कुल प्यार से एक एक चीज मैं आप लोगों को सिखाते हुए चलूंगा। अच्छा, ये तो हो गए आपके आर्टिकल ए और एन। अब मैं आपको बताता हूं कि अल्फाबेट आप लोगों ने सीख लिया इससे पहले, ये सारे के सारे अल्फाबेट होते हैं। अल्फाबेट से वर्ड कैसे बनते हैं, अल्फाबेट से वर्ड कैसे बनते हैं, ये तो मैंने सिखाया ही नहीं। देखो भैया सिखा दिया मैंने साथ के साथ। अभी इससे पहले आपने अल्फाबेट देखे, अल्फाबेट ये हैं, अल्फाबेट ये हैं, और यहां पर 21 और लिख दो, वो भी अल्फाबेट है। अब उनसे बन गए आपके वर्ड। वर्ड कैसे बने सर? देखो ये वर्ड है, ये क्या है? ये वर्ड है, और ये कंप्लीट क्या है? ये कंप्लीट फ्रेज है। जरा चेक करो मेरे भाई, जरा चेक करो मेरे भाई, जरा ध्यान से सुनो मेरी तरफ। मैंने आपको बताया कि सर अल्फाबेट से क्या बनता है वर्ड, वर्ड से क्या बनता है फ्रेज। सर फ्रेज क्या होता है अभी डिटेल में समझाऊंगा, फ्रेज क्या होता है, सेंटेंस क्या होता है, सब कुछ सिखाने वाला हूं उसके तुरंत बाद, ठीक है। अभी फिलहाल इतना समझो वर्ड क्या होता है। वर्ड होता है ये मैन, मैन अकेला वर्ड है, लेकिन अ मैन वर्ड नहीं है। अ मैन क्या है? फ्रेज। देखो जरा, ये जो है, ये जो है मैन, ये तो वर्ड है, बट ये जो है पूरा फ्रेज है, ये जो है ये पूरा फ्रेज है। अ मैन मतलब एक से ज्यादा जहां पर वर्ड्स होते हैं उसको या तो फ्रेज कहते हैं या सेंटेंस कहते हैं। लेकिन यहां पर ये फ्रेज है, ये सेंटेंस नहीं है। रीजन क्यों, रीजन क्या है मैं बताऊंगा। सेंटेंस में फ्रेज में क्या डिफरेंस होता है ये भी बताऊंगा। अभी फिलहाल इतना समझो कि ये पूरा फ्रेज है और मैन अकेला वर्ड है। ऐसे हार्ट वर्ड है, अ हार्ट फ्रेज है। लैंप वर्ड है, अ लैंप फ्रेज है। ऐसे इधर एप्पल वर्ड है, बट एप्पल वर्ड है, यहां पर लिख लो एप्पल वर्ड है, एप्पल एक शब्द है, और एन एप्पल जो है वो क्या है, ये एक फ्रेज है, ये एक फ्रेज है।
इतना समझ में आ गया? अच्छा, ऐसे ही बाकी के वर्ड्स के लिए, ठीक है। तो वर्ड और फ्रेज में, सॉरी, वर्ड और फ्रेज में फर्क पता चल गया। वर्ड क्या होता है? वर्ड लेटर से बना है, जैसे एम क्या है, लेटर है, भले ही कॉन्सोनेंट लेटर है, कोई बात नहीं, लेटर तो है ना। उसके बाद एक वॉवल लेटर आ गया, उसके बाद एन क्या है, ये भी एक लेटर है, तो इससे हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका पूरा वर्ड बन गया। वर्ड किससे बना है, लेटर से, और वर्ड से क्या बन गया, ये भी एक लेटर है। हालांकि ये लेटर नहीं है, ये वर्ड है अपने आप में, लेकिन फिर भी आप एक लेटर मान लो, एक लेटर ये हो गया, एक वर्ड ये हो गया, तो दोनों को मिलाकर के फ्रेज बन गया। क्लियर है? चलिए इसके बाद मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं कुछ एग्जाम्पल्स और हैं यहाँ पर, जैसे आर हो गया, ऑनर हो गया, ऑनरेबल पर्सन हो गया, ऑनेस्ट मैन हो गया। सबसे पहले अच्छा इसका साउंड क्या होता है, एयर होता है। इसका साउंड क्या होता है, एयर होता है, ठीक है, एयर। इसीलिए अच्छा ये क्या होता है, इसका मतलब होता है उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी। ये लोग, ये सब चीजें हम लोग सिखा चुके हैं, तो इनकी चर्चा मैं बाद में करूंगा, ठीक है, इनकी चर्चा मैं बाद में करूंगा, लेकिन फिलहाल बस इतना समझ लो। जैसे एयर हो गया, ये कंफ्यूजेबल वर्ड्स में आता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं, ठीक है, है ना। तो यहाँ पर एन आएगा। ऐसे ही यहाँ पर जितने भी जगह एन लगे हुए सारे सही हैं, क्योंकि इनके जो साउंड है ना, जब आप लिखोगे तब आपको पता चलेगा। आर हो गया, सारे वॉवेल साउंड से शुरू हो रहे हैं। ऐसे ये है हाउस हो गया, अब हाउस से पहले ए लगा दिया क्योंकि यहाँ पर ह आ रहा है, क्या आ रहा है भैया, हाउस जो है ह आ गया। तो अब भले ही यहाँ पर एच लिखा है, यहाँ पर एच लिखा है, यहाँ पर एन आ रहा है, यहाँ पर ए आ रहा है। रीजन, रीजन इनका साउंड, रीजन इनका साउंड, जो साउंड है ना वो वॉवेल साउंड नहीं है हाउस का, लेकिन एच ई आई आर का एयर होता है, जिसका मतलब होता है उत्तराधिकारी, ठीक है, वारिस। ऐसे यहाँ पर ऑनरेरियम हो गया, हिस्टोरिकल हो गया, और यंग मैन हो गया, यू हो गया। देखो इसको क्या पढ़ते हैं यहाँ पर, ई डब्ल्यू ई, इसको हम लोग पढ़ते हैं यू। क्या पढ़ते हैं इसको, यू। अब यू क्या होता है जरा पढ़ो, इसका मतलब होता है सीप, सीप होती है, ये भेड़ होती है, ठीक है। और भेड़ में भी कौन सी भेड़ होती है, फीमेल होती है, इनके भी जेंडर होते हैं, ठीक है। जैसे फीमेल जो सीप होती है, यानी कि फीमेल जो भेड़ होती है, उसके लिए यू शब्द इस्तेमाल किया जाता है और इसका साउंड होता है यू, इसीलिए इससे पहले ए आ रहा है, इसमें बड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। तो यहां तक मैंने सिर्फ आपको यह सिखाया है कि आर्टिकल ए और एन में से क्या लगाना पसंद करोगे, एन कब लगाओगे, उसका जो है रीजन क्या होता है, उसकी कंडीशन क्या होती है, मैं एक बार रिवीज जो है रिपीट करा देता हूं, ठीक है। यहां तक की सारी की सारी चीजें मैं रिवाइज करा देता हूं, जरा चेक करो। spoken english में आपको किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी, अल्फाबेट की, अल्फाबेट से बनते हैं वर्ड्स, बनते वर्ड से बनते हैं फ्रेज, और उसके बाद बनते हैं लैंग्वेजेस यानी कि स्टोरीज यानी कि पैराग्राफ्स, ठीक है। अल्फाबेट दो टाइप के होते हैं, साउंड अल्फाबेट, लेटर अल्फाबेट। और वर्ड्स की डेफिनेशन होती है कलेक्शन ऑफ लेटर्स, कई सारे लेटर्स को मिलाकर के वर्ड्स बनते हैं, वर्ड्स को मिलाकर के, कई सारे वर्ड्स को मिलाकर के क्या बनते हैं, फ्रेजेस बनते हैं, यानी कि सेंटेंसेस बनते हैं या फ्रेजेस बनते हैं। और कई सारे सेंटेंसेस को मिलाकर के क्या बनते हैं, कन्वर्जेशन होती है, मतलब बातचीत होती है या फिर लैंग्वेज बनती है, ठीक है। उसके बाद हम लोग ने सीखा कि english क्या है, वो एक लैंग्वेज है। लैंग्वेज भी दो टाइप की होती है, एक फोनेटिक लैंग्वेज होती है, एक रीजनल लैंग्वेज होती है। फोनेटिक लैंग्वेज जो साउंड के थ्रू बातचीत होती है उसको कहते हैं, और वो हर कोई क्रिएचर बोल सकता है, हर कोई जीव जंतु बोल सकता है, ठीक है, लेकिन वो उनकी पर्टिकुलर लैंग्वेज है, वो खुद ही समझ सकते हैं। अब इंसानों ने अपनी जो फोनेटिक्स थी, अपनी जो लैंग्वेज, जो साउंड थे, उनको क्या कर लिया, एक लैंग्वेज में बदल लिया, यानी कि उनको लेटर्स में बदल लिया, लेटर्स से उन्होंने वर्ड बना लिए, वर्ड से सेंटेंसेस बना लिए, तो उससे बन जाती है english. अब english को हमें पढ़ना है तो english में भी कोई भी लैंग्वेज हो, आपको दोनों तरह के लेटर्स की जरूरत पड़ती है, एक सॉरी दोनों तरफ के दोनों तरह के अल्फाबेट की जरूरत पड़ती है, एक तो लेटर अल्फाबेट की जरूरत पड़ती है और साउंड अल्फाबेट की जरूरत पड़ती है। साउंड अल्फाबेट हम लोगों ने सबसे पहले पढ़ लिया फोनेटिक्स के बारे में कि साउंड अल्फाबेट जो होते हैं वो चवालीस होते हैं, बीस वॉवेल होते हैं और ट्वेंटी फोर कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने english पढ़ ली। english के बारे में कि english के लिए आपको किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ती है भाई, सबसे पहले अल्फाबेट की जरूरत पड़ेगी। अब english के जो अल्फाबेट होते हैं वो कौन से होते हैं, ये होते हैं। इनमें से भी दो टाइप के होते हैं, वॉवेल और कॉन्सोनेंट। वॉवेल और कॉन्सोनेंट, वॉवेल कितने होते हैं भैया, पांच होते हैं, ये लिखा। कॉन्सोनेंट कितने होते हैं, ट्वेंटी वन होते हैं, ठीक है, ये लेटर अल्फाबेट होते हैं। अब इनमें भी जो वॉवेल होते हैं इनके साथ आर्टिकल ए और एन का पंगा होता है, इसीलिए मैंने सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट रखा है वो आर्टिकल ए और एन का ही रखा है। क्यों? क्योंकि फोनेटिक्स सिखा रहा हूं तो ए और एन सिखाना ही पड़ेगा, तो वो भी मैंने आपको यहां पर सिखा दिए। अच्छा, ए और एन में से एन यूज कब करना है, जब आपका साउंड वॉवेल हो। वॉवेल साउंड वैसे ट्वेंटी होते हैं, लेकिन आपको सारे नहीं आते हैं, मुझे भी नहीं आते हैं, तो आप क्या करोगे, पांच ये ऐड कर लो और दस ये ऐड कर लो। हालांकि आपका इन्हीं दस से काम चल जाता है, लेकिन फिर भी आप शॉर्टली इनके और इन दोनों के कोलेबोरेशन के साथ काम करोगे, आपका कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा और आप अच्छे से बोल भी पाओगे, ठीक है। तो ये तो हुए आपके वॉवेल और कॉन्सोनेंट की कहानी। अब मैंने आपको बता दिया वर्ड और फ्रेज कैसे बनते हैं, वो भी सिखा दिया, ठीक है। अब इसके बाद बात आती है, ये कुछ सेंटेंसेस इनको मैं बाद में डिस्कस कराऊंगा। अभी फिलहाल मैं आपको बताने वाला हूं मेरे प्यारे साथियों सेंटेंस। अब थोड़ा सीरियसली यहां से सुनना मुझे अच्छे तरीके से कि असल में सर सेंटेंस क्या होता है, क्योंकि आखिरी जो पॉइंट है वो सेंटेंस ही है और सेंटेंस से ही हमारी जो spoken english की शुरुआत होती है कि अगर आपको कुछ भी बोलना है तो एक सेंटेंस आपको क्रिएट करना होता है। अब उस सेंटेंस को क्रिएट करना ही तो आना चाहिए। अगर आप एक सेंटेंस क्रिएट नहीं कर पाते, you can't speak a single sentence, आप एक सिंगल सेंटेंस नहीं बोल सकते क्योंकि आपको सेंटेंस क्रिएशन नहीं आता है। तो पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि सेंटेंस और फ्रेज में क्या फर्क होता है। सेंटेंस और फ्रेज में क्या फर्क होता है, जरा ध्यान से सुनिएगा मुझे। देखो, एक होता है मेरे भाई फ्रेज, ठीक है, और एक होता है सेंटेंस।
ठीक है, इन दोनों में क्या फर्क होता है? फ्रेज जो होता है ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है। क्या होता है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, और ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है। आप इजीली कैसे पहचान सकते हैं कि ये फ्रेज है या ये सेंटेंस है? भाई ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो ये भी है और ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो ये भी है, दोनों ही ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं। ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, ग्रुप ऑफ वर्ड्स और ग्रुप ऑफ वर्ड्स। बट ये सेंटेंस है और ये फ्रेज है, हम कैसे पहचानेंगे? ग्रुप ऑफ वर्ड्स के अंदर अगर वर्ब नहीं है, यहां पर आप लिखोगे क्या चीज? विदाउट वर्ब। अगर कोई भी फ्रेज है और उसके अंदर वर्ब नहीं है, कैसी भी, विदाउट वर्ब, चाहे ग्रुप ऑफ वर्ड्स में कितने भी वर्ड्स हों बट उसके अंदर वर्ब नहीं है तो उसको फ्रेज कहेंगे। और अगर, अगर उसके अंदर वर्ब है, क्या है मेरे भाई, उसके अंदर अगर वर्ब है विद वर्ब, तो आप उसको कहोगे सेंटेंस। सिंपली मैं अभी आपको एग्जांपल देके भी सिखाऊंगा, समझाऊंगा अच्छे से कि कौन सा जो है सेंटेंस है और कौन सा फ्रेज है। अभी फिलहाल बस मैं इतना समझाऊंगा, जो आपके मतलब की चीजें हैं वही सिखाऊंगा कि जो फ्रेज जिसके अंदर वर्ब नहीं है वो सिर्फ फ्रेज होगा और जिसके अंदर वर्ब है वो आपका सेंटेंस होगा। ठीक है, और सेंटेंस में भी क्लॉज और सेंटेंस होते हैं। सेंटेंस भी दो टाइप के होते हैं। ठीक है, एक तो होता है क्लॉज और एक होता है सेंटेंस। ठीक है, एक होता है क्लॉज और एक होता है सेंटेंस। सर इनमें क्या फर्क होता है? ये इसमें भी वर्ब होती है और इसमें भी वर्ब होती है, दोनों में वर्ब होती है, लेकिन अब इन दोनों में क्या फर्क होता है इसको भी समझ लेते हैं कि अगर किसी ने आपसे पूछा कि क्लोज और फ्रेज में क्या फर्क होता है, आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी डिमांड है कि सर हमें क्लोज और सेंटेंस बता दीजिए, इनमें क्या फर्क होता है, स्पेशली हमें क्लॉजेस के ऊपर सेंटेंस जो है सिखा दीजिए, मतलब एक क्लास दे दीजिए, लेकिन वो मैं आपको यहीं पर सिखा देता हूँ। ठीक है, आराम से समझ में आ जाएगा। क्लॉज और सेंटेंसेस में कोई ज्यादा फर्क नहीं होता है। अगर आप एक कैजुअल सेंटेंस बोलते हैं, कैजुअल ही छोटा सा सेंटेंस नॉर्मली बोल दिया, उसमें वर्ब तो है बट बहुत बड़ा एक्सपेंड सेंटेंस नहीं है, ठीक है, बहुत बड़ा सेंटेंस नहीं है, तो आप उसको कहोगे कि ये जो सेंटेंस है एक्चुअली क्लॉज है, मतलब एक सेंटेंस के अंदर दो क्लॉज हैं, तो आप क्लॉज को सेंटेंस बोल सकते हैं बट एक सेंटेंस को क्लॉज नहीं बोल सकते। एक छोटे से क्लॉज को क्लॉज बोलते हैं, मतलब सेंटेंस का पूरा स्ट्रक्चर उसमें वर्ब भी है, दो, दो तीन वर्ड भी हैं उसके अंदर, वर्ब भी है, लेकिन वो छोटा सा है, तो आप उसको क्या कहोगे, क्लॉज कहोगे। एक तरीके से क्यूट सा सेंटेंस है तो उसको क्लॉज कह दोगे, चलता है। जैसे बोलते हैं कि डिपेंडेंट क्लॉज, मेन क्लॉज है तो पूरा सेंटेंस, लेकिन उसके अंदर एक क्लॉज दूसरा क्लॉज। जैसे एक फ्लैट है तो फ्लैट के अंदर एक कमरा दूसरा कमरा है, तो वो भी कमरा है, तो फ्लैट भी कमरा, घर तो वो भी है, घर पूरा फ्लैट भी है, लेकिन उसके अंदर एक और कमरा, एक और कमरा, एक और कमरा, लेकिन पूरा भी तो कमरा ही है, पूरा भी तो घर भी है, ये भी घर है लेकिन पूरा भी घर है। ऐसे वो छोटा वाला जो घर है ना उसको क्लॉज कहते हैं। ठीक है, तो ये हो जाता है छोटा सेंटेंस। क्या होता है भाई, ये छोटा सेंटेंस होता है, आपको सिंपल भाषा में सिखा रहा हूं, और ये बड़ा सेंटेंस होता है।
ऐसे करके आप समझो जरा, आसानी से समझ में आ जाएगा। छोटा सेंटेंस क्लॉज होता है, बड़ा सेंटेंस सेंटेंस होता है। हाँ, आप you can call a sentence clause, आप एक सेंटेंस को क्लॉज कह सकते हैं, बट आप एक क्लॉज को सेंटेंस नहीं कह सकते, ठीक है। सॉरी, क्लॉज को सेंटेंस कह सकते हैं, सेंटेंस को क्लॉज नहीं कह सकते, ठीक है। ऐसे करके पढ़ो। अच्छा, ये तो हो गया फ्रेज, सेंटेंस और क्लॉज के बारे में। अब हम बात करते हैं सेंटेंस क्रिएशन के बारे में कि असल में सेंटेंस अगर हमें क्रिएट करना हो then what should we do, क्या करना चाहिए हमें सेंटेंस क्रिएट करने के लिए। तो देखो, सेंटेंस की शुरुआत कहां से होती है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले हम लोग एक बेसिक स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, एक बेसिक स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, ठीक है। किसका बेसिक स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, किसका भैया? सेंटेंस का। सेंटेंस के बेसिक स्ट्रक्चर में क्या होता है मेरे भाई, सबसे पहले उसमें लिखा होता है एक सब्जेक्ट, उसके बाद उसके अंदर लिखी होती है एक वर्ब, और उसके बाद लिखा होता है एक ऑब्जेक्ट, ठीक है। सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। अब इसको थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं, मतलब इसको थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। असल में ये तो एक छोटा सा सेंटेंस है, लेकिन अगर कोई बड़ा सेंटेंस आ गया तो क्या हो सकता है, इसी को हम बड़ा कर देते हैं। जैसे मान लो यहां पर हमने एक सब्जेक्ट लिख दिया, ठीक है, तो सब्जेक्ट की जगह पर या तो नाउन यूज कर सकते हैं या प्रोनाउन यूज कर सकते हैं, समझ गए। फिर उसके बाद में वर्ब आ गई, क्या आ गई भैया? वर्ब आ गई। तो वर्ब के भी दो पार्ट हो सकते हैं, जैसे मान लो हेल्पिंग वर्ब लिख दी और उसके साथ साथ मेन वर्ब लिख दी, ठीक है। उसके बाद ऑब्जेक्ट आ गया, क्या आ गया भैया? ऑब्जेक्ट आ गया। तो ऑब्जेक्ट की जगह पर भी तो हम दोनों तरह से नाउन या प्रोनाउन कुछ भी लिख सकते हैं, नाउन भी लिख सकते हैं, प्रोनाउन भी लिख सकते हैं, समझ गए मेरी बात। अब इसके बाद में अदर वर्ड्स, अदर वर्ड्स भी लिख सकते हैं। सर अदर वर्ड्स में क्या क्या आ सकता है, अदर वर्ड्स में क्या क्या आ सकता है मैं लिख देता हूं। अदर वर्ड्स में आपके आ जाते हैं क्वालिफायर्स, क्या आ सकते हैं भैया? क्वालिफायर्स आ सकते हैं। अब ये क्वालिफायर्स क्या होते हैं? क्वालिफायर्स होते हैं आपके भैया जो डिटर्मिनर होते हैं, एक तो कंजंक्शन वगैरह ये होते हैं, क्वालिफायर्स होते हैं आप लोगों के किसी भी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करना हो, वर्ब को क्वालिफाई करने वाले वर्ड्स होते हैं, जैसे एडवर्ब हो गया, एडजेक्टिव हो गया, ये क्वालिफायर्स होते हैं। फिर डिटर्मिनर्स आ जाते हैं, दिस दैट हो गया, कंजंक्शन हो गया, ये सब मैं आपको सिखाऊंगा ना एक एक करके। भाई मैंने आपको पहले भी बोला था कि अगर आप spoken english सीखना चाहते हैं तो ट्वेंटी परसेंट सीखने वाला, थर्टी परसेंट वोकेबलरी, फिफ्टी परसेंट प्रैक्टिस। अभी हम शुरुआत करेंगे तो शुरुआत कहां से करोगे? डायरेक्ट प्रैक्टिस तक तो नहीं पहुंचोगे, डायरेक्ट वोकेबलरी तक तो नहीं पहुंचोगे, डायरेक्ट आप लोग भी, अ, कॉन्सेप्चुअल का भी लास्ट पार्ट तक नहीं पहुंचोगे कि चलो भाई ग्रामर का भी लास्ट पार्ट सीख लेते हैं। पहले चीजों को समझना तो पड़ेगा, स्ट्रक्चरली तो समझना पड़ेगा, समझ गए। तो यहां पर ये चीजें हैं आपका मेन सेंटेंस के पार्ट्स, जैसे यहां पर सब्जेक्ट होना कंपलसरी है, है ना, सब्जेक्ट हो गया, फिर उसके बाद में वर्ब दोनों तरह की हो गई, ठीक है। उसके बाद आपके अदर वर्ड्स भी कंपलसरी हैं। कंपलसरी का मतलब है कि ये हो सकते हैं सेंटेंस के अंदर, कंपलसरी नहीं है, ये हो सकते हैं। ऐसे ही ऑब्जेक्ट भी होता है, तो ऑब्जेक्ट तो होना ही होना है, नहीं भी हो सकता है, कोई ज़रूरी भी नहीं है। तो ये स्ट्रक्चर बड़ा स्ट्रक्चर हो गया। अभी मैं आपको सेंटेंस क्रिएशन बता रहा हूं। अब सेंटेंस आपने क्रिएट करना सीख लिया, जैसे सबसे पहले सब्जेक्ट लगाते हैं, सब्जेक्ट की जगह नाउन या प्रोनाउन होना चाहिए। अब आपको ये पता होना चाहिए सर ये सब्जेक्ट क्या होता है। सब्जेक्ट को बोलते हैं कर्ता। कर्ता कौन होता है सर? करने वाला। इधर लिख लो, कर्ता का मतलब होता है करने वाला, किसी भी काम को करने वाला। अभी मैं प्रैक्टिस भी कराऊंगा, इनके एग्जाम्पल्स भी दूंगा, बहुत कुछ कराऊंगा। जैसे मैंने कहा कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये एक सेंटेंस मुझे english में बोलना चाहिए था, तो कैसे बोलूंगा? तो आई, आई मतलब मैं, जो काम कर रहा है, मैं काम कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं और कब कर रहा हूं, अभी कर रहा हूं, तो ये हो गया टेंस। अब आपको टेंस सीखना होगा, या तो मैं आकर के सीधे आप लोगों के लिए सेंटेंस ले आऊं और आपको सिखाना शुरू कर दूं, वो तो एक अलग चीज होती है। लेकिन पहले मुझे सिखाना है, मुझे सिर्फ क्वेश्चन नहीं बताने हैं, मुझे सिर्फ सेंटेंसेस नहीं बताने हैं, मुझे कुछ सिखाना भी है। पहले ट्वेंटी परसेंट सीखने का काम करना है, फिर मैं फिफ्टी परसेंट में जो जोर लगाऊंगा ना भाई साहब, फिफ्टी परसेंट भी मैं ही कराऊंगा, ठीक है। ये spoken english बैच की बात चल रही है, spoken English open study application पर बैच चल रहा है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये करने वाला हो गया, मैंने कहा आई करने वाला, क्या करने वाला? टीचिंग, मैं पढ़ा रहा हूं तो आई टीचिंग, लेकिन अब इसके साथ हेल्पिंग वर्ब लगानी पड़ेगी क्योंकि सिचुएशन बतानी है, प्रेजेंट सिचुएशन है या पास्ट सिचुएशन है या फ्यूचर सिचुएशन है। तो मैंने कहा कि मैं अभी पढ़ा रहा हूं, तो मैंने लगा दिया आई के साथ एम आता है। ये मैं सिखाऊंगा, इज आर एम के यूज अगली क्लास में सिखाऊंगा। तो सब्जेक्ट के साथ वर्ब और वर्ब के साथ हेल्पिंग वर्ब, यानी कि एक और सहायक क्रिया, वर्ब के साथ हेल्पिंग वर्ब। तो आई एम टीचिंग, पोजीशन बता दी, आई एम टीचिंग किसको? आपको, तो मैंने ऑब्जेक्ट लिख दिया you, I am teaching you. मैंने एक सेंटेंस लिख दिया, क्या लिख दिया? I am teaching you, I am teaching you. अब ये जो सेंटेंस है ना, इसका थोड़ा सा आप लोग क्या करोगे, एनालिसिस करोगे। ये अगर सेंटेंस आप एनालिसिस कर पाते हैं, इसको एनालाइज कर पाते हैं, तो समझ लो कि आप बहुत सारी चीजें सीखने के काबिल हो चुके हो। अब मुझे सिर्फ कुछ नहीं करना, आपका Basic क्लियर है, आपकी बातें समझ में आ गई भैया। सेंटेंस क्रिएशन क्या होता है, subject verb agree, sorry subject verb object, ये क्या होता है, स्ट्रक्चर होता है, Basic स्ट्रक्चर। कैसा? Basic स्ट्रक्चर होता है। लेकिन ये आपका थोड़ा सा बड़ा स्ट्रक्चर हमने कर दिया कि इसमें नाउन या प्रोनाउन एक्स्ट्रा कुछ भी हो सकता है। अभी फिलहाल आप देखोगे तो यहां पर आई क्या है, ये सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट के अंदर भी क्या है, प्रोनाउन है, ठीक है। और यहाँ पर जो एम है ये क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब, यानी कि सहायक क्रिया। किसकी सहायक क्रिया, इसकी। तो ये आपकी मेन वर्ब हो गई, ये मेन आदमी है घर का और ये इसकी सपोर्ट में है। है दोनों क्या वर्ब, ये भी वर्ब है, ये भी वर्ब है, लेकिन इसकी हेल्प ये वर्ब इसलिए कर रही है क्योंकि इसका टाइम पोजीशन बताना है कि असल में पढ़ाना तो है, पढ़ाना कब का है, अभी का है या कल का है या कल आने वाले कल का है। तो इसकी पोजीशन बताने के लिए हमें ऑक्सिलरी वर्ब पढ़नी होती है। तो अभी आपको ऑक्सिलरी वर्ब भी आनी चाहिए, जैसे बी, डू, हैव, मॉडल्स, ये सारे के सारे मॉडल वर्ब्स, ये सब चीज़ मैं सिखाऊंगा। फिर उसके बाद मेन वर्ब लगा दी, और किस पर ये काम हो रहा है, ये काम किस पर हो रहा है, जिस पर होता है वो ऑब्जेक्ट हो गया। हमने एक सेंटेंस क्रिएट कर लिया। तो सेंटेंस क्रिएशन आपको आना चाहिए। सेंटेंस क्रिएशन में दो तीन चीज़ों का याद जो है ध्यान रखना है कि एक तो सब्जेक्ट होना चाहिए जो काम करता है, और एक जिस पर काम होता है वो ऑब्जेक्ट होना चाहिए, और एक काम होना चाहिए, जैसे कि मेरा काम है टीचिंग करना, और उस काम की टाइम पोजीशन यानी कि टेंस की डिटेल्ड नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। Tense topic, auxiliary verbs, modals, ये सब तीन चीजें तो आपको रटी हुई होनी चाहिए, मतलब दिमाग में सेट होनी चाहिए, ये सब चीजें आनी चाहिए। और इसको बहुत हल्के लेवल से बढ़िया तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा, डोंट वरी। तो ये आपका सेंटेंस क्रिएशन हो गया, यहां से आप सेंटेंस बना सकते हैं। मैंने कहा आपसे एक सेंटेंस बनवा रहा हूं मैं, आप मुझे एक सेंटेंस बना के दिखाओ। मैं पढ़ रहा हूं, मैं तो पढ़ा रहा हूं, आप बोलोगे मैं पढ़ रहा हूं। बताओ भाई, आपको बस इन्हीं दो चीजों को इसमें ऐड करना है। आप खुद से बनाओ। मैं, सर ने बताया था मैं काम करने वाला हूं, मैं पढ़ने का काम कर रहा हूं, आप पढ़ाने का काम कर रहे, तो मैं हो गया आई, बिल्कुल सही बात है, आई। लेकिन पढ़ाना टीच होता है, पढ़ना क्या होता है? पढ़ना या तो स्टडी होता है या रीड होता है। रीड पढ़ना होता है ऐसे आंखों से पढ़ते हुए जाना, और स्टडी मतलब होता है कुछ चीजें सीखना। तो दोनों से बना सकते हैं। या तो आप बोल सकते हैं आई एम रीडिंग, और ये तो हो गया कि आप एक्शन कर रहे हैं, लेकिन किस पर एक्शन कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, ये लिखना चाहो वो भी लिख सकते हैं। अगर नहीं बताना चाहते मैं क्या पढ़ रहा हूं तो भी कोई बात नहीं, आई एम रीडिंग, मैं कुछ पढ़ रहा हूं। अगर कुछ पढ़ने का नाम लिखना चाहते हैं वो भी लिख सकते हैं, I am reading a book, मैं एक किताब पढ़ रहा हूं। ठीक है भैया, तो ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ये आपकी मेन वर्ब हो गई, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब हो गई, और ये आपका सब्जेक्ट यानी कि काम करने वाला हो गया। आपने कहा मैं नहीं पढ़ रहा, ये मेरा भाई पढ़ रहा है, मेरा भाई पढ़ रहा है, और ये वो वाला नहीं पढ़ रहा है, ये पढ़ रहा है, सीख रहा है। तो आप लिख सकते हैं माय ब्रदर, शॉर्ट में लिख देता हूं, जगह कम है, my brother, my brother is, मैं आई के साथ एम लगा दिया, ब्रदर के साथ इज लगा दिया, my brother is studying, studying, my brother is studying, studying English. क्या भैया? english. आप ये लिख सकते हैं my brother is studying English. ठीक है, जरा चेक कर लेते हैं, फटाफट से बताओ ये सबको समझ में आ गया या नहीं आया?
बताओ। हाँ भाई, शाबाश। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका जो है my brother is studying English, मेरा भाई जो है स्टडी कर रहा है english. यहाँ पर स्टडी की स्पेलिंग सही कर लेना, ये तो पूरा ही मिटाना पड़ेगा फिर, स्टडिंग, ठीक है भाई, माय ब्रदर इज स्टडिंग और आगे लिख लो english, ठीक है। इतनी सी बात आपको समझ में आ गई सभी को, चलिए बहुत बढ़िया। तो अब हम लोग चलते हैं किसकी तरफ, इसके बाद अब हम लोग चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ जो अभी हम लोग सीख रहे थे, ठीक है ना, जो अभी हम लोग सीख रहे थे। ये हो गया आपका सेंटेंस क्रिएशन। अब मैं आपको कुछ सेंटेंसेस के एग्जाम्पल दे देता हूं। मैंने आपको कहा था कि जो चीज मैं आपको सिखाऊंगा उसके एग्जाम्पल्स बहुत सारे मिलेंगे, तो उसके एग्जाम्पल्स देखेंगे यहां से फिर से। इसमें दोनों चीज कवर होते हुए जाएंगी, एक तो आर्टिकल ए और एन का पार्ट कवर हो जाएगा और दूसरा आपका सेंटेंस क्रिएशन हो जाएगा और तीसरा आपका आइडेंटिफिकेशन ऑफ सेंटेंसेस हो जाएगा, यानी कि सेंटेंस का आइडेंटिफिकेशन भी आपको करना है। जैसे मैंने कहा ये सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, तो आपसे पूछा क्या ये सेंटेंस है, तो आप कहोगे कि हाँ सर ये सेंटेंस है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर वर्ब लगी हुई है। अभी यहाँ पर सिर्फ इज लगा हुआ है, इसके साथ कोई दूसरी एक और वर्ब नहीं है, तो आपको लग रहा होगा कि सर इसमें तो हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब है ही नहीं है। लेकिन मैं कहूंगा कि यहाँ पर जो इज है ना, ये खुद ही मेन वर्ब है। अभी आपको इसके बारे में नहीं पढ़ना, क्योंकि मैं अभी इसके बाद में जो है अगली क्लास में मैं आपको is, are, am, was, were ये सब सिखाने वाला हूँ। तो अभी फिलहाल इतना समझो कि ये पूरा सेंटेंस है, ये पूरा क्या है भाई, एक सेंटेंस है। ये पूरा क्या हो गया, सेंटेंस हो गया, है ना, ये पूरा हो गया आपका सेंटेंस। अब इस सेंटेंस के अंदर देखो, ये तो आपका सब्जेक्ट है, ये आपकी वर्ब है, है ना, और ये आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा। अब आप कहोगे कि सर ये ऑब्जेक्ट है भी या नहीं, बताओ क्या सच में ये ऑब्जेक्ट है एमएलए या नहीं? तो भाई एमएलए जो है वो अपने आप में एक नाउन है और एक नाउन से पहले डिटर्मिनर भी लगा हुआ है, तो ये डिटर्मिनर इस नाउन के लिए काम कर रहा है, तो ऑब्वियसली ये ऑब्जेक्ट होगा। कुछ लोगों को डाउट होता है इस पर काम तो हो ही नहीं रहा। भाई काम नहीं हो रहा, ये क्वालिफिकेशन तो इसी की है, he is an MLA, he is a student, तो भाई वो स्टूडेंट जो है वो ऑब्जेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर अब देखो इसमें दो चीजें हो रही हैं, एक तो आपने ये पहचान लिया कि ये सेंटेंस है, ये सब्जेक्ट है, ये मेन वर्ब है, ये नाउन है यानी कि ऑब्जेक्ट है, ये इसके लिए डिटर्मिनर यूज हो रहा है। और एम से पहले एन क्यों आ रहा है, क्योंकि हम लोग इसको एम पढ़ते हैं, इसीलिए इसका फर्स्ट लेटर जो है ए है और ए से पहले एन आना ही आना है, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर देखो ही lodged an FIR, he is an IAS officer, he have sorry I have an E ray machine, E ray machine, ठीक है। I have been waiting for an hour, मैं एक घंटे से वेट कर रहा हूँ। He is an S D O, ठीक है। She is an L L B, he is an heir to the throne, इस थ्रोन का जो है ईयर है, ये उत्तराधिकारी है। आई हैव अ कार, ये भी सेंटेंस है। तो ये सारे के सारे क्या हैं मेरे भाई, सेंटेंसेस हैं। इस तरह से आप लोग सेंटेंस क्रिएट करना भी सीख गए, इस तरह से आप सेंटेंसेस बनाना भी सीख गए, आइडेंटिफिकेशन भी सीख गए, पहचानना भी सीख गए और डिटर्मिनर आर्टिकल ए और एन में से एन लगाना भी सीख गए। तो मैं एक बार आपको फिर से रिवाइज करा देता हूँ, बस दो सेकंड का टाइम लूंगा, बहुत ज्यादा नहीं। सेंटेंसेस इससे पहले का तो करा ही चुका। सेंटेंस क्या होते हैं, एक तो फ्रेज और सेंटेंस में फर्क पता होना चाहिए, जिसमें वर्ब नहीं होती वो फ्रेज, जिसमें वर्ब होता है वो सेंटेंस। सेंटेंस को भी क्लॉज बोल सकते हैं, और मतलब क्लॉज और सेंटेंस दो टाइप के होते हैं। क्लॉज छोटे सेंटेंस को बोलते हैं, बड़े सेंटेंस को सेंटेंस बोलते हैं। उसके बाद सेंटेंस क्रिएशन में क्या आता है, बेसिक स्ट्रक्चर आप लोगों को पता होना चाहिए, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। इसको डिटेल में लिखना चाहते हो तो सब्जेक्ट की जगह नाउन या प्रोनाउन यूज कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट की जगह पर भी नाउन या प्रोनाउन यूज कर सकते हैं। हेल्पिंग वर्ब में दोनों भी हो सकती हैं, सॉरी वर्ब में दोनों वर्ब भी हो सकती हैं, एक वर्ब भी हो सकती है। अकेली वर्ब होगी तो मेन वर्ब होगी, दोनों होंगी तो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब दोनों होंगी। अब इनके बेस पर हमने सेंटेंस भी बनाना सीख लिया, बनाना के, बनाने के साथ साथ क्रिएट करना भी, मतलब पहचानना भी सीख लिया। जैसे हमने बनाया आई एम टीचिंग यू, तो आपने कहा sir I am reading, I am studying, ठीक है, माय ब्रदर इज स्टडिंग, ऐसे करके इसको आइडेंटिफाई करना हो तो ऐसे कर सकते हैं। जैसे ये ही क्या है, सब्जेक्ट है, प्रोनाउन है, इज क्या है, वर्ब है, एन क्या है, आर्टिकल है, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ये आइडेंटिफिकेशन। अब यहां से आपके बेसिक्स क्लियर हुए हैं। अभी आप लोगों के बेसिक्स क्लियर हुए हैं कि फोनेटिक्स क्या होते हैं, अल्फाबेट कितने टाइप के होते हैं, अल्फाबेट में हमें कौन से अल्फाबेट की जरूरत पड़ती है, इन सब चीजों की नॉलेज आप तक पहुंच गई। तो ये एक कंप्लीट वीडियो ऐसा है मेरे प्यारे साथियों जो spoken english से रिलेटेड जो बिल्कुल डेप्थ वाली चीजें हैं, बिल्कुल बेसिक वाली चीजें हैं, वो आप लोगों को आज के बाद बहुत अच्छे से आ जाएंगी। और ये क्लास ऐसी क्लास है जो मैं हर बार रिपीटेडली आपको नहीं पढ़ा सकता, क्योंकि इतना डिटेल में मैंने इसीलिए एक्सप्लेन करा है कि आप जब भी कभी पढ़ो तो इससे एक ही बार में सारी चीजें समझ सको, इसको मुझे बार-बार रिपीट ना करना पड़े, ठीक है। अब इसके बाद सारी की सारी क्लासेस आप लोगों को कैजुअली मिलेंगी, सिर्फ मैं आप लोगों को अच्छे से चीजें सिखाऊंगा सिस्टमेटिकली, क्योंकि जो भी बेसिक और कंफ्यूजेबल चीजें थी वो मैंने आपको आज की क्लास में समझा दी। ये आपकी पहली क्लास है, इंट्रोडक्शन क्लास है, डेमो क्लास है, कुछ भी मान लीजिए, इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक पहुंचाना, ये एप्लीकेशन पर भी हमेशा रहेगी आप लोगों के लिए। ये आप लोगों के लिए डेमो क्लास है, फ्री है। यूट्यूब पर आप लोग आराम से इसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। ये भी आप लोगों की डेमो क्लास है और आप लोगों का जो एप्लीकेशन पर बैच चल रहा है उसको अभी ज्वाइन कर लो, क्योंकि इसमें लंबी क्लासेस चलेंगी। आप लोग बार बार पूछ भी रहे हैं कि सर कितने दिनों तक क्लास चलेंगी। इसमें ये मान लो दो तीन चार महीने तक क्लास चलती ही रहेंगी, मतलब इतनी क्लास हो जाएंगी। शायद मुझे भी खुद नहीं पता है क्योंकि मेरा ये पहला बैच है, तो मैं पूरा इत्मीनान से इसको पढ़ाऊंगा, जी जान से मैं इसको पढ़ाऊंगा, खूब लंबा तक खींचूंगा, आपकी किसी भी चीज़ में कोई कमी नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि मैं पढ़ाने से सिखाने से मतलब रखता हूं, मुझे कोई बिजनेस नहीं करना है। इसमें मुझे सच बताऊं, मुझे जीरो परसेंट प्रॉफिट और जीरो परसेंट लॉस ना मुझे लॉस है, लॉस बस इतना है कि मैं आपके लिए जो भी सेवा दे रहा हूं, जो मैं पढ़ा रहा हूं, ये फ्री है, ये मेरी मेहनत फ्री है, बाकी मेरा जेब से नहीं जा रहा है ना मेरी जेब में कुछ आ रहा है इतने में, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए प्राइस हमेशा ही रहती है, आप आराम से इसका जो है फायदा उठाइए। सबसे अलग, सबसे खास, सबसे सस्ता, अभी से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है। ओपन स्टडी एप्लीकेशन डाउनलोड करो, बैच ज्वाइन करो और ये ऑफर सिर्फ 6 जुलाई रात 12 बजे तक है और ये ऑफर बार बार नहीं आएगा, याद रखना। ये फिक्स रहेगी इसकी प्राइस 599 7 जुलाई के बाद। प्रॉपर क्लासेस जो होंगी वो 7 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगी इसमें अच्छे से, ठीक है। तो रात 12 बजे तक, रात 12 बजे तक बस, उसके बाद आपका प्राइस हो जाएगा 599, ठीक है। लाइफ टाइम वैलिडिटी है, कभी तक भी पढ़ो आराम से। थैंक यू सो मच, शुक्रिया। उम्मीद है कि आपको क्लास भी अच्छी लगी होगी, सब कुछ समझ में आया होगा, ठीक है। टेक केयर, जय हिंद एंड बाय बाय।